हाय दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel knowledge with Sandeep Nagar में। आज का हमारा टॉपिक है vectors for cloning genes in plant and animals. तो इससे पहले के जो पार्ट हैं मैंने प्लेलिस्ट में डाल दिए हैं, इससे पहले के पार्ट को देखने के लिए प्लेलिस्ट में जाए और वहाँ पे सारे पार्ट को आप देख सकते हो, पढ़ सकते हो आप अच्छे से। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है हमारा vectors for cloning gene in plant and animals. तो हम प्लांट और एनिमल्स के अंदर किस तरीके से अपने जीन की Cloning कराते हैं, अपने जीन की मल्टीपल कॉलिंग कॉपीज कराते हैं वेक्टर के थ्रू। तो हम क्या काम करते हैं इसके अंदर, प्लांट और एनिमल के अंदर वेक्टर को पहुंचवाते हैं और वेक्टर को हम वेक्टर को रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम से कट करके उसके अंदर अपने जीन की, अपने जीन को घुसा करके वहाँ से उस अपने जीन की मल्टीपल कॉपीज तैयार करवाते हैं प्लांट्स के अंदर और एनिमल्स के अंदर। इससे पहले पार्ट में आपने पढ़ा, सिलेक्टेबल मार्कर वाले में पढ़ा आपने, वहाँ पे हमें एक जीन, एक वेक्टर की जरूरत पड़ी थी, जहाँ पे हमने जो आर्टिफिशियल वेक्टर पढ़ा आपका P B R three twenty two. तो P B R three twenty two और एक है आपका दूसरा था P U C, P U C, ये दो वेक्टरों का यूज किया हमने। यहाँ से पी यू सी एट ने बताया कि भाई कौन सा रिकम्बिनेंट है कौन सा नॉन रिकम्बिनेंट, डायरेक्ट एक स्टेप के अंदर। P B R three twenty two ने बताया कि दो स्टेप के अंदर कौन सा रिकम्बिनेंट है कौन सा नॉन रिकम्बिनेंट है। पहले स्टेप में इसने केवल ये बताया कौन सा ट्रांसफॉर्मेंट है कौन सा ट्रांसफॉर्मेंट नहीं है। तो अब देखो हमने यहाँ पे वेक्टर का यूज किया, बट हम डायरेक्टली क्या काम करवाएँगे, डायरेक्टली प्लांट के अंदर या डायरेक्टली एनिमल के अंदर अपने जीन की मल्टीपल कॉपीज करा, करा सकते हैं। यहाँ पे हमें किसी आर्टिफिशियल वेक्टर वगैरह की जरूरत नहीं होगी, ये एक नेचुरल वेक्टर ही इसमें काम करेगा। तो आइए देखते हैं अब आगे। नेक्स्ट है आपका, you may be surprise to know that we have learned the lesson of transferring gene into plant and animal from bacteria and virus which have no this ages. तो आप इस बात से सरप्राइज हो सकते हैं, आप एक बात को सरप्राइज करेंगे कि आइए जिस चीज़ के बारे में हम पढ़ रहे थे कि हमने जो जीन ट्रांसफ़र कराया था, अब उस जीन को हम प्लांट और एनिमल के अंदर भी ट्रांसफ़र करेंगे, कहाँ से लेकर के, बैक्टीरिया और वायरस से लेकर के, ठीक है। तो इसके बारे में आप इस पार्ट के अंदर पढ़ेंगे हम, तो इस बात को सुन करके आप सरप्राइज हो सकते हो इसको देख करके। तो देखो यहाँ पे how to deliver gene to transform eukaryotic cells, किस तरीके से हम यूकैरियोटिक सेल के अंदर उस जीन को ट्रांसफॉर्म करेंगे, उस जीन को किस तरीके से हम यूकैरियोटिक सेल के अंदर घुसाएँगे। And force them to what to do what the bacteria and virus want. तो वहाँ पे हम किस तरीके से बैक्टीरिया और वायरस से उस जीन को निकाल के यूकैरियोटिक सेल के अंदर किस तरीके से हम उसे फोर्स करेंगे। तो यहाँ पे एग्जाम्पल्स दे रखे हैं आपके। सबसे पहला एग्जाम्पल है आपका एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमनिफेसियस, ट्यूमनिफेसियन। तो ये एक बैक्टीरिया होता है, इसके बारे में बताता हूँ ये क्या काम करता है, इसके बारे में सुन लो पहले। ये बैक्टीरिया क्या काम करता है। ये बैक्टीरिया, ये मान लो हमने मान लिया ये हमारे पास में बैक्टीरिया है और ये हमारे पास में प्लांट है और ये प्लांट की लीफ है, ये प्लांट की लीफ है। तो ये मैंने प्लांट की लीफ बनाई, ये बैक्टीरिया के अंदर यहाँ पे इसका प्लाज्मिड है, ये बैक्टीरिया का प्लाज्मिड है। तो ये बैक्टीरिया का प्लाज्मिड, प्लाज्मिड पे कोई जीन है, ये जीन, ठीक है, इस जीन को हम टी डी एन ए बोल रहे हैं। ये डीएनए का पीस है, इस पीस को हम टी डी एन ए बोल रहे हैं। तो ये क्या काम करेगा, ये बैक्टीरिया जा करके इसके पास जाएगा और इसकी सेल के बाहर, ये मैंने मान लिया कि हमारे प्लांट की लीफ की सेल है, इस लीफ के अंदर, इस सेल के अंदर ये क्या काम करेगा, अपने प्लाज्मिड को छोड़ देगा। ये इसने अपना प्लाज्मिड छोड़ दिया और प्लाज्मिड क्या काम करेगा, इसका प्लाज्मिड, इसका प्लाज्मिड क्या काम करेगा, ये इसका डीएनए हो गया, ये हमारे, ये जो मैंने बनाया आपको यहाँ पे, ये डीएनए हो गया हमारा यहाँ पे। तो ये प्लाज्मिड का टी डीएनए है, ये वाला प्लाज्मिड का टी डीएनए आपका ये वाला। तो यहाँ से ये पार्ट क्या काम करेगा, ये प्लाज्मिड जो है अपने इस टी डीएनए को इस लीफ की सेल के जेनेटिक मटेरियल में मिला देगा। ये लीफ है, ये लीफ वाला पार्ट बनाया मैंने, इसकी ये सेल है, ये अंदर बनाई जो मैंने, इसकी इस सेल के अंदर ये टी डीएनए अपने जेनेटिक मटेरियल को मिला देगा। और यहाँ से क्या काम करेगा ये बैक्टीरिया का जो प्लाज्मिड है, जो टी डीएनए है, प्लाज्मिड तो रह गया, ये क्या काम करता है, इसको किसी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम की जरूरत नहीं है, ये खुद ही अपने इस टी डीएनए को कट कर सकता है यहाँ से, और इस टी डीएनए को कट करके ये जो प्लांट की सेल है उसके अंदर मिला देगा उसको, और वहाँ से प्लांट की सेल के अंदर फिर ये क्या काम कराएगा, जितनी भी प्लांट की आसपास की सेल होंगी उन सेल पे अटैक करेगा और उन सेल के न्यूट्रिशन को उनसे ले लेगा। ठीक है, जब उन सेल के न्यूट्रिशन को ले लेगा तो वो अपनी कमज़ोर हो जाएँगे और उसके अंदर अपने डीएनए को छोड़ देगा, वहाँ से अपने जीन की बहुत सारी कॉपीज कराएगा जो इसका इन्फेक्शियस जीन था, और उस जीन को हम नाम दे रहे हैं टी जीन। तो वहाँ से क्या कॉज कराएगा, वहाँ से ट्यूमर कॉज कराएगा। ठीक है, एक तरीके से ट्यूमर या कैंसर कॉज कराएगा। तो यहाँ से देखिए जो मैंने बताया आपको अभी, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमनिफेशियंस, ये एक बैक्टीरिया है, ये बैक्टीरिया पैथोजेंस होता है, प्लांट के अंदर डिसीज कॉज कराता है। कौन से प्लांट के अंदर, केवल केवल डाइकॉट प्लांट के अंदर। इसके पास में अपना एक डीएनए होता है जिस डीएनए का नाम है टी डीएनए, और ये क्या काम करता है, उसको नॉर्मल प्लांट सेल के अंदर ट्रांसफर करता है और वहाँ से ट्यूमर कॉज कराता है। ठीक है, direct these tumour cell to produce the chemical required by the pathogens. तो ये क्या काम करता है, ये ट्यूमर डायरेक्ट एक तरीके से जो ये ट्यूमर होगा ये कुछ केमिकल रिक्वायर केमिकल रिड्यूस करेगा यहाँ से, और जो कि एक तरीके मतलब पैथोजन के द्वारा कुछ केमिकल रिड्यूस किए गए हैं जिसके कारण ये ट्यूमर बना है, ठीक है। तो यहाँ से हम बात करेंगे। अब मैंने बताया कि ये काम डाइकॉट प्लांट के अंदर होता केवल। अब हम क्या काम करेंगे, हमारे जो ह्यूमन है उसने क्या काम किया, इसका जो प्लाज्मिड था, इसका जो प्लाज्मिड था, ये इसका प्लाज्मिड है, और ये इसके प्लाज्मिड का टी डी एन ए, जो एक तरीके से ये वाला वो डी एन ए जो आपका, जो मैंने पीस यहाँ पे बनाया अभी ब्लू कलर का, ये वो पीस है जो टी डी एन ए जो इन्फेक्शन फैलाने का काम करेगा प्लांट के अंदर। तो हमने क्या काम करवाया, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम के थ्रू इसको ही कटवा दिया, ठीक है ना, इसको कटवा दिया यहाँ से, और इसको कटवा के इस जगह पे अपना फॉरेन जो हमने जो जिस भी हमें जीन की मल्टीपल कॉपीज करवानी है उस डीएनए को हमने यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। अब ये क्या काम करेगा, यहाँ से जब इसको हम लीफ की सेल, तो मान लिया हमने ये लीफ की सेल होगी, जैसे ये लीफ की सेल के अंदर एंटर करेगा, तो लीफ की सेल के अंदर एंटर किया ये, लीफ की सेल के अंदर एंटर करने के बाद में ये जो प्लाज्मिड है इसके पास में ये अपना डीएनए हुआ, ठीक है, और हमने कट करवाया था ना, ये हमने ये कट करवाया था, तो इसके अंदर, इसके अंदर हमारे वाले की प्रॉपर्टी है अब साथ में, तो यहाँ से इसके डीएनए की सीक्वेंस बिगड़ गई, तो यहाँ से ये केमिकल रिलीज नहीं कर पाएगा, बट क्या काम करेगा, ये अपनी वही प्रॉपर्टी शो करेगा, यहाँ से कटने वाली प्रॉपर्टी अपने टी डीएनए को काटेगा और प्लांट के जेनेटिक मटेरियल के साथ में मिला देगा, ठीक है। तो ये बस इन्फेक्शन नहीं फैला पाएगा, कोई केमिकल रिलीज नहीं कर, कर पाएगा जो केमिकल आपका ट्यूमर कर रहा था, और बाकी की सारी प्रॉपर्टीज करेगा। तो ये क्या काम करेगा, ये दाग इसके अंदर जाएगा, बहुत सारी इस प्लाज्मिड की मल्टीपल कॉपीज करवाएगा। जब प्लाज्मिड की मल्टीपल कॉपीज होंगी अलग-अलग सेल के अंदर, तो ये हमारा वाला जो डीएनए था इसके अंदर शामिल, जो हमारा वाला डीएनए था यहाँ पे, ये वाला हमारा वाला जो थोड़ा थोड़ा डीएनए था इसके अंदर, इस डीएनए की मल्टीपल कॉपी होंगी हर एक के अंदर, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, हमारा जीन Cloning हो जाएगा डायरेक्ट प्लांट के अंदर, ठीक है। तो इस तरीके से हम प्लांट के अंदर जीन Cloning कराते हैं। सेम इसी तरीके से हम बात करेंगे एनिमल्स के अंदर। तो एनिमल्स के अंदर क्या होता है, यहाँ पे लिखा हुआ आपका सिमिलरली सेम इसी तरीके से रेट्रोवायरस इन एनिमल्स। रेट्रोवायरस जो होता है एनिमल्स के अंदर, वो भी नॉर्मल सेल को ट्रांसफर कर देता है। किस सेल में कर सकता है, कैंसर सेल में कर सकता है, या उसके अंदर एड्स वगैरह भी कॉज करा देता है ये वायरस, ठीक है। तो ए बेटर, तो हमारा कैंसर सेल कराने वाले वायरस की बात करने के रेट्रोवायरस के अंदर बहुत सारे आपको अलग-अलग वायरस देखने को बात कर मिलेंगे। कोई कैंसर सेल करा रहा, कोई एड्स करा रहा, कोई अलग डिसीज कॉज करा रहा, ठीक है। तो ये क्या काम करता है, ये अपने किसी पार्ट को, अपने डीएनए के किसी पार्ट को डिलीवर करता है जीन के अंदर, पैथोजन के रूप में काम करता है, ठीक है। यूकैरियोटिक सेल के अंदर, मतलब हमारी बॉडी के अंदर जब पहुंच रहा है तो हमारी सेल के अंदर नॉलेज को जनरेट करेगा और उसे वहां से ट्रांसफॉर्म कर देगा ठीक है। Tools of pathogens useful vector for deliver genes interest to human. तो ह्यूमन क्या काम करते हैं, इस वेक्टर को जीन को डिलीवर करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम बात करेंगे, अब यहाँ से दोबारा मैं बताऊंगा आपको। तो मान लिया हमने ये हमारी बॉडी की सेल है, ये हमारी बॉडी की सेल है, तो क्या काम होता है, ये हमारे पास रेट्रोवायरस है और रेट्रोवायरस के पास में एक अपना आरएनए होता है, ठीक है। रेट्रोवायरस के पास में अपना एक आरएनए होता है और इसके आरएनए पे कोई डीएनए है, मतलब सॉरी डीएनए नहीं, इसके आरएनए का कोई फैक्टर है, कोई पार्ट है जो कि डिसीज कॉज करवाएगा। तो ये डिसीज, ये जैसी हमारी सेल के कांटेक्ट में आता है तो ये क्या काम करता है, ये खुद तो इंटर नहीं होता है, केवल अपने आरएनए को इंटर करा देता है। तो इसका आरएनए इंटर हो गया और जो ये ऊपर वाला पार्ट है इसके अंदर, ये इसका वो है जो इन्फेक्शन फैलाने का काम करेगा। अब ये हमारी सेल का जेनेटिक मटेरियल है, ये हमारी सेल का जेनेटिक, ये हमारी, ये क्या काम करेगा, वायरस जो होता है वो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम से आरएनए से पहले डीएनए बनाएगा, ठीक है। और डीएनए जैसे ही हमारी सेल के साथ में मिलेगा तो वहां से इन्फेक्शन कॉज कराता है, जो इन्फेक्शन क्या है आपका कैंसर है यहाँ से। तो यहाँ पे क्या काम करवाएंगे हम, यहाँ पे हमने क्या काम किया, जो आरएनए इसका था जो इन्फेक्शन फैलाने वाला काम कर रहा था, जो आरएनए का पार्टिकल, उसको ही हमने कट करवाया, ठीक है। उसको ही हमने क्या काम करवा दी, कट करवा दी, यहाँ से कट करवा दी, इसके अंदर ही हमने अपना जीन फिट कर दिया, ठीक है। तो ये हमने इसके अंदर अपना जीन रख दिया। अब ये क्या काम करेगा, ये तो अपनी मल्टीपल कॉपीज करेगा ना जाके आके। तो पहले अब इसको फिर इंटर कराया हमने अपनी ह्यूमन बॉडी सेल के अंदर, तो जैसे ही हमारी ह्यूमन बॉडी सेल के अंदर इंटर किया, ये reverse transcript, reverse transcriptase enzyme से ये इसने आरएनए से डीएनए बनाया और हमारी सेल के अंदर गया और इसने बहुत सारे अलग-अलग सेल बनाई, ठीक है। अलग-अलग सेल बनाएंगी तो अब इसके आरएनए के अंदर हमारा जीन Cloning था, तो यहाँ पे क्या करेगा, हमारा जीन था तो ये Cloning हो जाएगा हमारा जीन अब, और बहुत सारी अलग-अलग क्या करेगा, मल्टीपल कॉपीज तैयार करवाएगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से काम करेगा यहाँ पे। तो हमने एक तरीके से प्लांट के अंदर से इस पे काम लिया, अब यहाँ पे हमने एनिमल के अंदर इससे काम लिया, किससे, जो हमारी बॉडी के अंदर इन्फेक्शन फैला रहे थे उनके द्वारा ही हमने काम करा लिया। देख लो ह्यूमन का कितना शैतान दिमाग है, ठीक है। तो यहाँ से देख लो, इसके बाद है a cell better understanding of art deliver gene by pathogens in the eukaryotic host and generate knowledge to transform these tools pathogens into useful vector deliver gene in of interest to human. तो हमने क्या काम किया, जो एक पैथोजन था उसके जीन को ही समझ के हमने एक आर्ट के थ्रू उसको डिलीवर किया, उसके साथ में अपने जीन को डिलीवर किया यूकैरियोटिक होस्ट के अंदर, और वहाँ से एक ट्रांसफॉर्म करके उस नॉलेज को जनरेट किया। वहाँ से जो पैथोजेंस के जो टूल्स थे उनको, उनकी जो यूजफुल चीज़ें थी उसको समझा, जो एक तरीके से इन्फेक्शन फैलाने वाली चीज़ें थी उनको समझा, ठीक है। वहाँ से उस वेक्टर का फिर हमने यूज किया और उस वेक्टर के यूज के थ्रू अपने जीन ऑफ इंटरेस्ट को डिलीवर कराया ह्यूमन के अंदर, ठीक है।
तो the tumour inducing T I plasmid जो होता है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिनिफेरस, तो मैंने एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिनिफेरस, ट्यूमिनिफेरस बताया था, इसके पास में एक प्लाज्मिड है जो प्लाज्मिड का स्ट्रक्चर बताया था, तो उस प्लाज्मिड का नाम है आपका टी आई प्लाज्मिड, ठीक है। T I plasmid had now been modify into cloning vector. T I plasmid को इस तरीके से मॉडिफाई कर दिया, वो एक Cloning वेक्टर की तरह काम करेगा अब, which is no more pathogenic to plant but still able to use mechanism to deliver gene of our interest a variety of plant. वो अब क्या काम करेगा, प्लांट के अंदर कोई भी डिसीज कॉज नहीं कराएगा, बट जबकि उसका यूज हम जो कर रहे हैं अब किसके लिए, अपने जीन्स को डिलीवर करने के लिए, अपने जीन ऑफ इंटरेस्ट को डिलीवर करने के लिए प्लांट के अंदर, ठीक है। Similarly retrovirus have been also disarmed. इसी तरीके से हमने रेट्रोवायरस को, जो हमारे लिए खतरनाक था रेट्रोवायरस, उसको डिसआर्म्ड किया, उसको भी एक तरीके से, अ, किल करवाया, मतलब उसके भी जो इन्फेक्शन फैलाने वाला जीन था उसको हटा दिया वहाँ से, उसको ब्रोक करवा दिया जिससे कि वो इन्फेक्शन नहीं फैलाए, और उसका हमने यूज किया deliver desirable genes. Animal cell के अंदर डिजायरेबल जीन्स को, अच्छे डिजायरेबल का मतलब अच्छे जीन्स को डिलीवर करने के लिए, अच्छे जीन्स को पहुँचाने के लिए। सो वंस ए जीन और DNA fragment has been ligated into suitable vector, it transform into a bacterial plant and animal host. अब क्या काम करेंगे यहाँ से, जो हमने डीएनए का फ्रेगमेंट करवाया, जो हमने अपना डीएनए लिया था और जिस प्लाज्मिड का हमने फ्रेगमेंट कराया, उनको दोनों को लाइगेट करके, उन दोनों को ज्वाइन करा करके, लाइगेट का मतलब ज्वाइन करा करके उनको एक सूटेबल वेक्टर बनाया और सूटेबल वेक्टर में ज्वाइन करा के उसे, ठीक है, जो सॉरी जो हमने अपना डीएनए पीस लिया, जीन लिया, उसको हमने सूटेबल वेक्टर के अंदर लाइगेट करा के जीन को उसके साथ में चिपका करके उसको ट्रांसफर करवा दिया, तो बैक्टीरियल सेल के अंदर या प्लांट सेल के अंदर या ह्यूमन सेल के अंदर, और वहाँ पे फिर वो बहुत सारी अपनी मल्टीपल कॉपीज बनाएगा, जिससे कि जो भी जीन का वहाँ से निकलेगा उस जीन का फिर बाद में यूज कर लिया जाएगा। आई होप आपको वीडियो का सारा कंटेंट समझ में आ गया होगा। इसी तरीके की एनसीईआरटी को रीड करने के लिए, साथ में ही नीट के, के उस क्वेश्चंस को रीड करने के लिए जो 34 प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए हैं उनके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और मैंने अपना इंस्टाग्राम चैनल का लिंक भी दिया हुआ, वहाँ पे मैं बहुत अच्छे अच्छे डेली क्विज क्वेश्चंस लाता रहता हूँ, उसके लिए हमारे इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो करें। Thanks to watch my video.